नमस्कार, मैं हूं जयेश और आप देख रहे हैं the pamphlet. 2 अक्टूबर 2021 को हुए मुंबई क्रूज शिप ड्रग्स छापे के बारे में हम सभी जानते ही हैं। जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए दूसरे शब्दों में कहें तो आर्यन खान ड्रग मामला। जी हाँ, वही मामला एक बार फिर से चर्चा में है। साथ में चर्चा में है ncb के पूर्व निदेशक sameer wankhede। Sameer Wankhede पर CBI ने आर्यन खान ड्रग मामले में उनके पिता शाहरूख खान से 25 करोड़ रुपए की वसूली की कोशिश के आरोप के आधार पर केस दर्ज किया है। सवाल वानखेड़े पर उठ रहे हैं और उठने भी चाहिए, क्योंकि वे ncb की साख को ताक पर रख रहे थे। खैर, जांच एजेंसियां जांच कर रही हैं और सच सामने आएगा ही। लेकिन आज जो मीडिया, बुद्धिजीवी वर्ग, राजनेता या एक्टिविस्ट तब वानखेड़े की भूमिका पर सवाल करते हुए केंद्र सरकार पर आरोप लगा रहे थे, वे आज चुप हैं। सवाल ये है कि आज पीछे झांक कर वे यह क्यों नहीं देखते कि उन्होंने कैसे अपने अपने स्तर पर और अपने सामर्थ्य के अनुसार ट्रायल चलाया था। यह बताने के लिए कि sameer wankhede हिंदुत्व का चेहरा हैं, संघी हैं और कभी भी भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। तत्कालीन महाआघाड़ी सरकार के मंत्री और शरद पवार के खास नवाब मलिक तो आपको याद ही होंगे, जिन्होंने ठाना हुआ था कि ड्रग मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज करवा कर ही मानेंगे। नवाब मलिक के लिए पर्सनल मामला भी था, क्योंकि उनके दामाद समीर खान भी ड्रग मामले में गिरफ्तार किए गए थे। नवाब मलिक ने उस समय आरोप लगाया था कि भाजपा वानखेड़े के लिए दिल्ली में लॉबिंग कर रही है। नवाब मलिक उस समय समीर को पोपट तो भाजपा को जिन बता रही थी। हाल यह हो चला था कि मलिक ने वानखेड़े को मुसलमान साबित करने की तमाम कोशिशें की। परेशान होकर वानखेड़े के परिवार को इस पर सफाई तक देनी पड़ी थी। नवाब मलिक भले ही ट्रायल करने में सबसे आगे थे, लेकिन वे अकेले नहीं थे। शिवसेना के संजय राउत ने तो मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी नवाब मलिक की गिरफ्तारी पर यहां तक कह दिया था कि वे वानखेड़े और भाजपा को बेनकाब करने की सजा पा रहे हैं। महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने भी केंद्रीय जांच एजेंसियों की निष्ठा पर सवाल उठाते हुए भविष्यवाणी कर दी थी कि केंद्रीय जांच एजेंसियों का लगातार गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है और sameer wankhede पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। मीडिया टीआरपी और क्लिक्स के लिए उस समय sameer wankhede की आरएसएस मुख्यालय पर उपस्थिति की तस्वीर भी दिखा रहा था और बार-बार ये कह रहा था कि बस अब से कुछ ही समय में वे भाजपा ज्वाइन कर लेंगे। इस तरह की तमाम गैर जिम्मेदाराना बातें कही गई, खासतौर पर तब जब एजेंसियां गंभीर आरोपों की जांच कर रही थी। यह सब बिना सोचे किया जा रहा था कि ऐसी गैर जिम्मेदाराना हरकतें और बयान आम नागरिकों को तो भ्रमित करते ही हैं, उसके साथ ही जांच को भी प्रभावित करते हैं। राजनीति से इतर वानखेड़े पर लगे तमाम आरोपों की जांच एजेंसियां अपने स्तर पर कर ही रही थी। लेकिन प्रश्न यह है कि आज जब वानखेड़े पर FIR दर्ज हो गई है तो क्या वे तमाम नेता और मीडिया अपने बयान और अपनी रिपोर्टिंग के लिए माफीनामा जारी करेंगे? यह हम सब के लिए सोचने की बात है कि यदि CBI पर केंद्र सरकार का राजनीतिक प्रभाव रहता तो ऐसी कार्रवाई संभव नहीं होती। कारण यह है कि जांच एजेंसी की कार्रवाई तब हुई है जब वानखेड़े और उन पर लगे आरोप और उनकी जांच की बात को लोग लगभग भूल चुके थे। फिर अचानक वानखेड़े चर्चा में कैसे आ गए?
चर्चा में इसलिए आ गए क्योंकि देश में ऐसी सरकार है जो जांच एजेंसियों को स्वतंत्र रूप से काम करने देने की हिम्मत रखती है और जांच एजेंसियां अपना काम करती रहती हैं। आज लगभग ढाई वर्षों की जांच के बाद जब sameer wankhede के ऊपर प्रशासनिक कार्रवाई हो रही है तो मामले का घटनाक्रम हमें क्या संदेश देता है? दरअसल सबसे बड़ा संदेश ये है कि शासन और प्रशासन में भ्रष्टाचार का कोई त्वरित समाधान नहीं है। जो बात आवश्यक है वो ये है कि सरकारी एजेंसियों को अपनी विश्वसनीयता बनाए रखनी है तो किसी भी केस की जांच और उससे संबंधित प्रशासनिक कार्रवाई लाइमलाइट में रहे बिना करना ज़रूरी है। एक सीख हमारे राजनेताओं के लिए भी है, खासतौर पर कांग्रेस पार्टी और उनके साथी दलों के लिए, जो अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए न केवल जांच एजेंसियों पर बेबुनियाद आरोप लगाते रहते हैं, बल्कि हर जांच को राजनीति से जोड़कर देशवासियों के मन में भ्रम पैदा करने का काम बिना किसी झिझक के करते हैं। ऐसे नेताओं को यह समझने की आवश्यकता है कि भारत शासन और प्रशासन की दृष्टि से उन दिनों से बहुत आगे आ चुका है जब सुप्रीम कोर्ट ने CBI के बारे में उसके निदेशक के सामने कहा था कि CBI पिंजरे में बंद तोता है। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए the pamphlet.